पाठ नौ, क्रिया VERB. काम का करना या होना बतलाए, वह शब्द सदा क्रिया कहलाए। नीचे लिखे वाक्यों को ध्यान से पढ़ो तथा रंगीन शब्दों पर विचार करो। मोहन खाना खा रहा है। राधा गाना गा रही है। गाय घास चर रही है। राम तेज दौड़ रहा है। माला पुस्तक पढ़ रही है। अरुण कैरम खेल रहा है। रंगीन शब्द किसी काम के होने या करने की सूचना दे रहे हैं। ऐसे शब्दों को क्रिया कहते हैं। क्रिया VERB. जिस शब्द से किसी काम के करने या होने का बोध होता है, उसे क्रिया कहते हैं। जैसे रवि खाना खाता है, बालक दौड़ता है, राधा नाचती है आदि। ध्यान दीजिए, प्रत्येक जानवर, पक्षी आदि की आवाज के लिए अलग-अलग क्रिया का प्रयोग होता है। जैसे कुत्ता भौंकता है, बिल्ली म्याऊं म्याऊं करती है, शेर दहाड़ता है, हाथी चिंघाड़ता है, मेढक टर टर करता है, बादल गरजते हैं आदि।